जैन सात्यों आप सभी का स्वागता है आपके अपने यूटूब चैनल पर मैं के टू सर आज आपको कुरवाने वाला हूँ ब्रेक सिस्टम यह ब्रेक सिस्टम का अपना पार्ट नमर दो है जिससे पहले अपने एक पार्ट कर चुके हैं आज की इस किलास में हम पढ़ने वा सबसे तो है पारकिंग ब्रेक का उसके बाद इसको कि ब्रेक सिस्टम के पार्ट नमर दो के लास यहें ब्रेक नमर दो कर से हैं इतनी उस सारी कलास होसे को करदे हैं जिससे आपका एक्जाम में एक ग् Wheaties न्हीं Original करते हैं सभ़से पहले देखते हैं अपने mechanical brake mechanical brake को देखने वाले हैं सभशे गाड़ी का पयाओ एक drum से कसा रहता है performs इस DOM आप पेजिब्स अब क्या होता है इस ड्रम के संपर्क में आते हैं प्रतेक पयाओ के ड्रम में दो breaks लगे रहते हैं होती है इसके बारी स्थाग्पर ये प्रतेक सू के यक सीरे तो आंकर पिन के दवारा ये जुड़ी होते हैं ब्रेक सू होते हैं कि जो यह लाइनिंग होती है यह क्या होता है यह यहां से जूड़ी होती है ठीक जिससे क्या होता है कि यह continue rai we go ठीक है इसके बाद दीए जब brake लगाई जाते हैं तब brake lining drum के संपरक में आती है जब brake नहीं लगाए जाते हैं तब retractor spring brake su को अपनी स्तिति में रख लेते हैं ठीक है जिससे brake नहीं लगते हैं यह होता है mechanical brake mecanical brake कա diagram मैं आपको दिखा रहुका है यह बारी जो परता है इसको बोलते हैं ब्रेक ड्रम जिसको मैंने आपको पिछले i mocnh lon इंज सॉ बाद उपड करवाई इसके संपरक में आते हैं इसके बाद ये ब्रेक प्लेट लगी होती है ये होती है ब्रेक प्लेट बोलते है इसको ठीक है चलिए ये होती है एंकर ये इसको जोड़े रखता है ठीक है इस जो लिवर होता है उसको दुबाने के बाद में इस जो प्लेट है उसके माध्यम से ये आपने न्वर्मली देख्याओंगे गाड़ियों के लडा के लिए होते हैं यह होते हैं डिस्क ब्रेक देख्याओं हआइड्र लिक वहील होते हैं इस पूरी असेंबली को कैलि पर करा जाता है ठीक है याद रखना ये इम्पोर्ट्ट है ये पूरा डिस्क पूरा इंपोर्ट्ट रह्में अगले पर कैल्ए को सिरिंग न केल में त्था पिछले पहिए में acağिरे में एक्षिब प्रिक्षन पेर्ड रहते हैं डिस्क के ऊपर क्या होता है ब्रेकी लगाना के लिए ब्रेक इंलेड ट्यू त्यूब में हेंड्रोलिक प्रिक्षन को गाते हैं जिससे डिस्क के पिश्ट्न को अलश्चा देख कर दोते गूमना बंद हो यह होता होता भी पिट्न होता है यह पूरा फिष्ट्न होता है यह पूर Pak Elie solar station दो प्रेशन अवती यह पूरी से इस यह इस से धुर्डा को सबसीर उते एक प्रेल से लियह भग वह एखे हुए यह भी आप द आप देखी यहुछई में outrageous यह जो आफ डिस्क देख रही हो, इसके उपर चिपक जाते हैं, और गाड़ी के ब्रेक लग जाते हैं, ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चल दें, अब देखते हैं, अपने डिस्क प्रेक के लाब और हानी कोन कोंचे हैं, यह याद रखना रही इसके लागत है, यह सादरन है, यह दूसरे ब्रेक सिस्टम की तुलना में यह दूसरे ब्रेक सिस्टम की तुलना में ठंडा चलता है ठंडा क्यों चलता है यह क्यों कि यह कि बार लगा होता है जिससे हवा की संपरक में रहता है और जिससे यह ठंडा रहता है इसमें किसी भी परकार के एड़ेस्टमेंट की उसके उपर फिट हो जाती है जिससे क्या होता है यह आगे चलता है इसके बाद क्या होता है इसके बाद इसकी हानिया देखते हैं इसकी हानिया कौन कौन सी है इसकी हानिया भी है हानिया क्या है गाड़ी को रोकने के लिए ज़्यादा पेडल प्रेसर की जूरत पड़ती है ठ ठीक है बाइक्स में लगा होता है थीक है एन्डल के दिन अपर लगा होथा है यहाँ पर भ्रेइक ठीकέ जिसे जादा पोटना पड़ता है और पेड़ल ले निए इसके जल्दी प्रेगल उते हैं याँ ज़ल्ध धूसरा लते हैं यह आप दे दें थे ही खठीन होता है यानि कि जो parking brake यानि हैंडब्रेक का connection है ब्रेकों के साथ वह इस system के अंदर बहुत ही खठीन होता है जिसके क्या होता है यह ज़्यादा कारगर नहीं है ठीक है दोस्तों चलिए आगे चलते हैं इसके बाद देखते हैं hydraulic brake यानि दर्व brake जो की दर्व के pressure के दोरा लगाई जाते हैं दर्व के दबाव से hydraulic brake लगाई जाते हैं सक्ति प्रेशन पद्दती से पेडल पर लगाई गी सक्ति दर्व दोरा brake तक पहुंचती है तब यह कई गुना बढ़ जाती है ठीक है क्योंकि जो pressure जैसे यह आप असलेंडर देखें इसके अंदर आप देखी यह द्रव बरा हुआ है ठीक है यह यह लिए यह जाओ तो क्या होता कि पिस्टन के दविरा जब इस पुरुए जब धुक्य में पर सारा जो तो इसका एरिया औ dire ए पूरा सिस्टम दर्व से बरा रहता है यह दारी ब्रेक ओइल करता है ठीक है चलिए अप देखते हैं आपने सेस्टम को यह देखिए यह आप गाड़ी का फ्रंत वही है धन्य को पिछले हुए ध्र?」 थीक है इसके दवरा क्या होता यह जो प्रेट्ल है इसको दूबाएगा था इसके नाए इसके दोरा इसके अन्दर गड़ता है उसको यह प्रेसर बैजा जाता है था कि एस प्रेसर किए आई डॉलिक प्रेसर से यह dag तो रिल्छ फ्लैक्सिबल होता है ठीक है इससे क्या होता है कि ब्रेक के जो सू है वो खुल जाते है जिससे ब्रेक लग जाते हैं यही किरिए जो पिछे वाले पई इसमें होती है और यही किरिए आगे वाले जो फरंट वाले जो पई इसमें होती है इस पेडल के दोबारा इसको दबाया जाता है इसमें जो सबी लाइने हैं इसमें समान रूप से जाता है जिससे क्या होता है बड़ी हत्रिक केसे गाड़ी की ब्रेक लगते है ठीक है दोस्तों हाइड्रोलिक स्लेंटर आपने पढ़ लिया अब देखिए इसके लाव कौन-कौन से इसके लाव पढ़ते है इसकी जो रतना है वह बहुत ही सर्ल है ठीक है चारों पाईयों में ब्रेक समान सकती से लगते ह ठीक है चलिए ब्रेक लगने की सक्ति अधिक होती है यान्त्रिक लाब अधिक होता है तूट पूट भी इसकी क्या होती है कम होती है इसकी तूट पूट क्या होती है कम होती है ठीक है दोस्तो ब्रेकिंग सिस्टम सवता ही समायोजित होता है यानि कि यह अपने आप बड़ी icias iom gültik , कर से फश्ट कि ऐसरा , थीजिए , इसकी हानिय वक्राइस , इसकी हानिया कॉन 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 से इसकी हानिया ब्रेक लाइनों में infamous होने पर ब्रेक सिस्टम भाई फेल हो जाता ही ithy प्रिमर हेसी यह जो जूषोगों चयुकराँ में रखशाने लिकेज भाई शुक權। र नहीं कहा हूं कि नदी ब्रेक सिस्टम भाई हूं के फैसे लिकेज लिके नरन फारीं, ये खराब हो जाते हैं ठीक है दोस्तों चलिए इसके बाद देखते हैं अपने पावर ब्रेक बाहरी वाहनों में बाहरी वाहनों में ब्रेक लगाने के लिए अधिक ब्रेकिंग फोर्स की आउसकता पड़ती है ड्राइवर इतनी सकती से ब्रेक नहीं लगा सकता है ठीक है इस ári भे horse बहुत जादा मात्रा में पर प्रावर की प्रयोग सकता होती जिससे ब्रेक लगते हैं थे तिससे क्यों होता कि इस पावर यूसे ब्रेक यह उन वावर ठीस्टेड दिए ऑनमें प्रयोग किया जाते हैं पावर जिसके सब्सक्राइब ऑलब होता सकती है शूरेक लगा १ालेक ऐसे humщ से इनलेक मैनिफोल्ड का इंट होता जब वेक्यूट में जब ब्रेक पैडल दबाते हैं तो धरव परेस वह रती से पालाफ, वहल अचे सिर्ट की यह प्राइडरोलिक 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 प्राइडर मास्टर सेलेंडर के दोरा इस वहा के ट्वार को वक्रेशर करके इस पैडल के दूरा वह क्या होता है वह इस और यी जो सर्व खाइब कर नकिली परिक़ेdır आगे उरकले मास्ट्र सीलेंडर भेज दी जाती है तक में बहुत बाया है। उस Master Slender के द्वारा ये जो पेडल से उस हवा को प्रेसराइज करके वापिस इस प्रेसर को जो सर्वो सिलेंडर या बुष्ट सिलेंडर जिसको बोलते हैं उसके अंदर बेज़ जाता है और वहां से ये पूरी तरिक्के से हवा के प्रेसर से ये ब्रेक लगाई जाते हैं ठीक दोनों शिट्टे होती है उनके बीच में ये लगा होता है ठीक है दोस्तों दोनों शिट्टे होती है उनके बीच में ये लगा होता है चलिए इसके बाद देखते हैं ये शिरफ गाड़ी को पारक या खड़ा करते समय ही लगाया जाता है ताकि गाड़ी जो है लुड के न ठीक है दोस्तों पार्किंग प्रेक क्यों लगा जाता है जब गारी को पार्किंग किया जाता है तो फित होती चीए इसके अंदर तो आप शिच्टम देख रहे उस्टम क्या है ब्रेकिंग सिस्टम है पार्किंग ब्रेकिंग सिस्टम है यह हैंड ब्रेक लगा होता है यह एक प्राइमरी केबल होती है ठीक है जो एक यहां पर यह हब बनिया होता है इक्विलाइजर हुक बोलते हैं इक्विलाइजर हुक बोलते हैं इसको कैल वास पिन होती है जिससे क्य जाता है उपर क्यों तब यह ब्रेक लग जाते हैं ठीक है वह लगे जो आपके जो सू है उसको पूरी त्रिक्टे से खींच के रखता है जिससे क्या होता है गाड़ी के ब्रेक रिखते हैं गाड़ी हिलती नहीं ठीक है क्योंकि वह ड्रम से चिपके रहेंगे जिससे क्या है पर यह आगे नहीं चलेंगे इसके बाद क्या होता है इसके दो परकार कौन कौन से है इसके कॉंट्रेक्टिंग वाले ब्रेक यानि शिकुड़ने वाले ब्रेक इसके अंदर क्या होता है देखिए आना कि इसके अंदर ही, जैसे येuddrigm है, तो इसके अंदर नहीं लगा जारी, इसके बहार लगा जा रहे हैं वो ब्रेक-सू, ठीक है? इससिस्टम में secureने वाले break system में क्या होता है? ये system वोता है, hand break liver खींचने पर एक ब्रेक जुआरा, जिस से इसके अंदर चलने वाला drum पकड़ में आ जाता है और brake लग जाते हैं ठीक है यह होता है इसका system सिकूड़ने वाले का अब फेलने वाला कहा देखिए expanding वाले braking brake होता है उनके बारे हम देखिए इस system में अलग से breaking system नहीं लगा होता है पिछले पईयों के brake system में ऐसा सम्द्ध किया जाता है जिससे उसमें लगे brake सू उसमें लगे brake सू flexible cable के द्वारा फिलाकर ड्रम के साथ बार लगाया जाते है ठीक है दोस्तों इस system के अंदर hand brake lever द्वारा flexible cable और road को खिंच लिया जाता है यानि जो road लगी होते हैं, cable और road लगी होते हैं इसके अंदर, braking system के अंदर, देखिए, ये जो आप cable देख रहे हैं, secondary cable या primary, इनको एक road के दवारा खेंच लिया जाता है, इसके दवारा, ठीक है, इसके दवारा खेंच लिया जाता है, जिससे ये brake लग जाते हैं, ठीक है, दो के अंदर लगी, brake, सू को फेला देती है, जिससे सू को, ड्रम के अंदर पकड़ लिया जाते हैं, जिससे क्या होता है, इसके अंदर, क्या सिस्टम है, सिस्टम है, ये एक बार और बता देता हूँ, मैं आपको, ठीक है, ये इसको, सिकूर्डर्म वाले हम देखते हैं, क्या हो जाता है, ये ब्रेक लग जाता है, या जब इसको, निच्चे डाउन करेंगा ना, तब ये ब्रेक सिस्टम लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये ड्रम के जो, लाइनर सू है, या ब्रेक सू है, जो इससे क्या होंगे, चिपक जाएंगे, ठीक है, और इस फेलने वाल इसे लेजने इसके होगए अंदर के ओर जाएंगे ज़े फीक है दोस्तो यह थे अपने ब्रेक शुच्टम इसके बाद अपने देखते हैं Ssystem Abius system बहुत important है बहुत important इसको आफ इंपोर्टल लगा सकते हो ठीक है Abius Anti Lock Braking System है बहुत भी बड़ी आकारे करहा है पहले गाड्यों के दूधरना के समय क्या होता था कि गाड़ी के स्टेरिंग है थे जारोल हमाने तो पॉइंट के ओपर राइघा ये अगे कोई भी चीज थे मितलब वस्तू थी ये हो ये अगे लगे पताठी किया हुता ये अब ब्रेकिंग सिस्taम किया हुआ है गाड़ी को ऐसे गुमा रहा ये इससे क्या हो कर रहे है डृाइबर इससे बचाने की कोशिश चा रहा national ये coordination की project गाड़ी नृक्सान होगा थी का होगा दोस्तो चाह Of उससेंब यह गतिया उत्यार के कश ज्ञेर इस जरी डोंतप है यह से क्या होगा तो जिया दिधा पैये तो इस Kristen में क्या होती यहां से गाड़ी जा रही में च्पक्र है वह इस साइड करता है तो क्या होता है जो एंट्लना होते हुटी वाल इस तुल अरृब दोड़ने के इस इस गाड़ी तोा कैसे एक असने घम कर सकत मोड़ भर ढाते हैं yoo यह जो पकार यह जो speed sensor है वो लगे होते हैं जिस pact के दूबारा इसको बताया जाता है औरी Speed sensor जो Will Live 2 पिख्छे लगे होते हैं जिसने गाड़ी की जो speed है उसको पता लगाया जाता है और ABS है वो इस बोड़ी पड़ते हैं थोरी पाथ है एंटी लोग ब्रेकिंग सिस्टेम एक ओटो मेबाईल सुरुक्षा परनाली है जो किचालक के अनुसा मोटर वाहन के पईयों का सड़क के स्थाय के साथ आकरसन बनाए रखता है ठीक है यह पईयों को लोग वहoter है और एande नियंतरन से बचाता है घे शोचालक परनाली है फीक है अगर वहां एबियूस से लेस नहीं है तो क्यों ही वह नियंत्रन खो देगा परंति वस्तु के सामने या पिछे से टकराने की एक बड़ी संभावना इसमें हो जाती है इससे क्या होता है कि गाड़ी की का जो सिस्टम है वो आगे से और या पिछे से टकराने से ज्यादा संभावना बढ़ जाती है अगर वहां ABS से लेस है याई ABS उसके अंदर लगा हुआ है तो पढ़िये बंद होने पर व याना चारो की जा तृफ है वहां याने कि बार ब्रेक केप गणे बादू सेड़क के उपर गसीट आयए बादा उसको यह क्या करता है तो बादा है यहां यह क्या करता है पढ़ाए यह पहुता करता करता है यह जनी बहार आगरसा ही उसकी जाज करता, यह होता है एक sensor इसके अदर, आद्ररस पस्टीतियों में ये क्या होती है? ये सी कास बात होती है ये क्या होती है? आद्रसों पस्टीतियों में 100 km परस्ती गंटे यगर गती से कोई गाड़ी चल रही है तो वो कार उसको 5 सेकंड रोकने में लग जाता है ABS सिस्टम को 5 सेकंड लगेंगे उस गाड़ी को रोकने के लिए ठीक है दोस्तो तो ये थे अपने ब्रेकिंग सिस्टम मैंने आपको करवाया ठीक है breaking system के अंदर जो पहले वाली वीडियो में अपने क्या किया था breaking system के जो component है वो पार्ट है वो किये थे किस परकार ये कारिया करता है गाड़ी के अंदर वो किये थे आज की जो अपनी वीडियो है आज की वीडियो में अपने किये थे breaking system किस परकार से कारिया करता है कौन-कौन से इसके परकार है और इसकी परकार है इसको क्या करते हैं अलक तौरिके से मैंने आपको बताया देखिए मैंने आज क्या क्या पढ़ा है मैं आपको बता देता हूँ यह अपना दूसरा पार्ट था इसमें अपने सबसे पहले मेकनिक ब्रेक किया मेकनिक ब्रेक किया इसके डाइग्राम को देखा फिर डिस्क ब्रेक देखिए किस से पुरकार से कामिक किये इसके बाद देखिए इसके लाब और हनी पड़े फिर हाइडॉलिक ब्रेक को पड़ा फिर पावर ब्रेक को पड़ा ठीक है यह आप सभी को याद है फिर पार्किंग ब्रेक को पड़ा और इसके बाद में जो A-B-S सिस्टम यह टेकनोलोजी की थी अपने यह बहुत ही इंप आपको वीडियो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो इसको जादे से जादा सेर करो और चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करो ठीक है दोस्तों इससे क्या होगा आप चैनल से जूड़े रहेंगे पल-पल की कोई भी किसी भी परकार किया आपको BRO की बस हो जाए बस दोचा टोपिक हो रहे हैं आपके वो कंप्लेट हो जाए उसके बाद MCQ स्टार्ट करेंगे अपने ठीक है दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन धन्यवाद